इस नाते को मालना होगा तब अर्जुंगिर्ग्रा ने लगा बुले भगवन चाहिए तात्वन को भी लेकिन अब नहीं चाहिए क्योंकि यह अपने हैं इनको छोड़ना पड़ेगा इनको मालना पड़ेगा पिताम अभिश्म हैं हमें बच्पन में गोधी में खिगाए थे यह द्रोडाचार्य जी हैं इन्होंने हमें युद्ध कला में निपूर बनाया है यह जितने हैं सब मेरे हैं अपने हैं इनको हम कैसे मारूँ हतास हो जाता है निरास हो जाता है और यहीं सोज करके जाके पिछले भाग में बैट जाता है घोला प्रभु आप भी पापी कह लाएंगे आपको भी दुनिया कहेगा अर्जुन समझदार था लेकिक क्रिष्ण लड़ाएं क्रिष्ण पागे इसलिए ऐसा करें हमें ये मार डालें लोग हमें कहेंगे तो अर्जुन समझदार था युद्ध को बचा दिया भगवान ने का अभी तीन दिर पहले तो संधी प्रस्ताव के लिए मैं गया था दुयोधर ने कहा सुई किटकंड भराबर भी भूमी नहीं दूंगा चाहिए युद्ध हो जाए अभी तो तुम उछल रहे थे धनुस लेके कि एक पुलिस सेना को मात देंगे अभी क्या हो गया भगवान ने यहीं प्रस्न को मात करने के लिए 700 स्लोक सुनाया जिसमें बहुत बार अर्जुन ने उसी स्लोक को पढ़ा बहुत 41 बार यह क्या नाम है संजय जी ने पढ़ा और एक बार दिस नार्ष्ट ने पढ़ा चौरासी बार अर्जुन ने पढ़ा तो साथ सो इस लोग सुनाना पढ़ा और जब इस लोग सुना तब जब ज्ञान हो गया बुला रही है प्रभुयसक्त तो हमारे दुस्मन है यह हमारे दोस्त नहीं है दुस्मन है एक मलेटरी साहब का कोई 8 राक रुपईया ले दिए कि मलेटरी दिचारी उत्हुने गए बीरगती को प्राप्त हो गए जब उनका डेट बोडी अगर घर पर आया तो यह लोट आया नहीं देखा कि मलेटरी अपके बीरगती हुए गया पैसा कि उन्हीं के घर में उनकी आत्मा जहन लिए जब आठ राक रुपिया लगा के इनकी पर साई कीलिस्टिजक उद्र में वी विप और आ प्रेघ करता था कि जंगल में भटकते लटकते महात्मा के पास नहीं मैं प्रांटियाक बेसे जित्व ओश्राइदे बोले हां माराज एक आप कैसे जानते हैं एक मुलेटरी का हमने आठ लाठ दिया था बोले वह तो बिटबा बनके आ रहा है जब आठ लाठ पूरा भर अपन लेके निकल गया है अब उत उनको नहीं देगा तो वास्तों में गीता में भी है कि शरीर संसकारों पर आधारित है इसलिए इलावाद हाई को ने कहा घीता राष्ति धर्म शास्त होना चाहिए घीता में लजाती सब्सक्राइब और पूरानी बाते हैं आप सब दो हूं यह नहीं जलों को इसलिए चलते धिरते बैट। सोते जागते भगवान ने कहा ओम का जाब करने के लिए वह स्वामी दूसी राजी ने कहा राम सकल नामन ते अधीका ओनाथ यग खगगन वद्धीका राम ओम सिवन हम लोग भोले नात की नगरी में बैठे हुए हमेसा ध्यान को है पूरा विश्वे ही भगवान का है भोले नात की नगरी है लेकिन कासी पर विशेश इसलिए कि यहां भोले नात में तप्रस्या किया यहां पर जोतिल लिंगों में सरुसेष्ट जोतिल लिंग यहां माना जाता है और हम लोग यहां बैठे हैं इसले एक कहानी आप लोगों सुना देते हैं अगर यह कहानी आप लोग सुन के समझ दिये और उस पर चलना प्रारंब कर दिये तो आश्तित मानवा आधिकार आपको मिर जाएगा और नहीं तो जीबंधर ऐसे ही रह जाएगे ऐसे संदोष्टिओ में जाते रह जाएगे सुनते रह जाएगे केस सफेद हो जाएगे फिर भी कुछ नहीं मिलने बादा कहानी है जानते हैं एक भगत था सुना दें भगवान भोले नाथ को प्रसन्न किया भगवान भोले नाथ आये बोले क्या चाहिए बर मांगो कितना बड़ा लिष्ट निका भोले नाथ घबरा गया एक बार मैंने महिसा सुर्को बरदान दिया जाओ जिसके माथा पर हाँ धर मतलत होगे हूं मर जाएगा परबती को देखके मोहा गया देखा कि संकरे जी से फरिया लेते हैं परबती जी के अपने पास ले जाएंगे उसके बाद उसरे कि मालेंगे अब संकर जी के पीछे लगा दवडने फोले नाथ भागने लगे सासा राम के पहाड़ों में वहां भागते भागते चले गए भगवान कृष्ण मोहनी रूप बना के आए नाचने लगे नाचने लगे और नाचते नाचते जहां ऐसे किया तो उसने भी ऐसे कर दिया और वहीं पर भसम हो गया भोले नात को भगवान कृष्ण बहुत डांटे आप गाजा भान पी के बर्धान दे देते हैं और परिसानी हमको मोल लेना पड़ता है आज इसे बर्धान दीजिएगा सोच समझ के बोले नाचने का हाँ प्रभू आज इसे मैं फूप फूप के पाउं धरूँगा जब कोई भगत आएगा तो गाजा फीके नहीं जाओंगा बर्धान देने उस दिन भोले पड़ोसी को दूबना तुमको एक गाड़ी तो तुम्हारे पड़ोसी को दूबना तुमको एक गाड़ी तुम्हारे पड़ोसी को दूबना तुमको एक बैर तो तुम्हारे पड़ोसी को दूबना तुमको एक बैर तो तुम्हारे पड़ोसी को दूबना तुमको एक बै योगर बेटवाद दूई गाड़ी से हमें नहीं चाहिए चला के आव बंबई कमाने इधर के लोग तिनाते हैं तो बंबई में खोजोगे तो बिंग जाएंगे बंबई यह भो आजमी उत्तर पर्देश का भूला था तो यह अजैए भाई साथ दिखे बोड़े भाई भुलाया उत्तर प्रदेश में खोज रहा है महारास्टरा में उधर वाले लोग इधरे इपे करते हैं इसलिए मोहान भूर के यहां चले आए हैं तो चला गया पंबई कमाने इधर घर में कुछ कमी हो गई पत्मी मंत्र याद रखी थी वहीं मंत्र लगी जब ने भगवान भोले नाथ सोचे अब कौन आप पत्वित पताई हुए उन भगत नहीं लिया इसकी पत्म महान भूले नाथ प्रगठ भर देने में माहिर है इसलिए इनके मंदिर यादा है पुड़े भारत में भगवान भूले नाथ के सबसे जाधा भजन पिसका करने स्वामी जी ने कहा है सार्वधिक सिव मंदिर भारत में पाए जाते हैं गंगा के किनारे भी सेज़कत हम दखिन में जाओ, दखिरहन से साधी नहीं करता है। और गंगा किनारे के जगर घुम जाओए तो वहाँ के लोग भगत होते हैं। प्राया साथु से भी होते हैं। क्यों कि संथ महातमा दवारा उफ्भधेसित होते हैं। गंगा मैया के किनारे संत लोग खूंते रहते हैं तो जहां संत रहें के वहां तो लोग भगत बनिये जाएगा जब पत्मी भगवान भोले नाथ को बुलाई भोले नाथ हाए बोले देखो भाई सर तो नहीं रहेगा तुमको जितना दूगा परोसी को दूना दूगा मांगना आए तर मांगो नहीं तो जाब पत्नी बोले नाथ दूना चायओ उसको तिगुना दीजिए हमसे क्या मतलब लड़ीकन भूंखल सोते हैं हमको देखा नहीं जाता माता तो ड्यालू होती है हम भूखे सो जाएं कबूल है बेट भाप भूखल सोता है दे दीजिए बोले नाद में दे दिया जिसको जो दिया पड़ोसी को अपने आप भूना मिलते गया जब बंबई से कमा के च्वा महिना ते कुछ बैग में पैसा वैसा लेंके उसका पती आया बाहर गाउं से ही देखा दुस्मन का घर दू तल्दा अपन घर एक तल्दा माथा पर दो गुज़ा गया के लगता है पति में ढोले नाद से माननी बैग आया एक कोठरी में पटक द से मियां दवडा दवडा से मंदिर में चला गया हो मांक्र ऑस्पार्फ कर्त नहीं करता हूँ इसका ही अर्थ होगा ऊम नमंब स्वाए कहीं कहीं प्रतिकात économique पतुछ दास जी दिया है जैसे कि एक कहीं बान अप्रान हर दिःता यानी जब एक पान एक आदब डालेंगे उठते बैठते सोते जाएते प्रभु के शुरूर को देखेंगे तब तरक रूपी ताड़का मरेगी यह फॉस्वाल यहां औम नमस्षिवाय सिवाय माने तो एक तरह से भगवाण सिवजी होता है सम मानते हैं लेकिन सिवाय माने एक तरह से अभी होता है कि सिवाय तेरे हम किसी से प्रेम नहीं करते हैं ऐसा लोग बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं तो ओम नमह सिवाय मैं नमस्काल कर था है मंत्र क्या है तो भगवान भोले ना थाए, बोले क्या चाहिए, बोलो, तुम तो बरदान लिये नहीं थे, अगला दार लगा दिये, फिर तुम उमको बरदान करते हो, बार बार कैलास परवस्य आना पथता है, क्या चाहिए, बोलो, बोले, देखिए, जो मांगेंगे, देंगे ना, बोले, हाँ दूगा, बोले, हाँ दूगा भाई, लेकि पडोसी को दूगा, बोले, हाँ दीजिए, बोले, ठी, दो मिनट मौन रहा, बोला, भोले राद, एक गोड में हमरा बाता पकड़ लिया, अगरा तोड़ दूझे देखा अमर एक के गोड़ तुटे फड़ोसी के दुन्नों तोड़के लाख से चलू भोले नाथ कहें सरवा दूसर प्रदान मांगे तीसर मांगे चवता मांगे मैं क्या सुन रहा हूं लगता हूं गाजा जाधा पी लिया हूं क्या फिर से बोलो बोले एक पैर में बाता हो गया भी अच्चू के डाक्टर से दिखाए तव नहीं ठीक पंबई चल गए वहों डाक्टर से दिखाए भोले ना तव नहीं ठीक इसको तोड़िये दीजिए इसको रहने में कोई भलाही ही नहीं है उदेखा कि हमें को बैसाकी ले लेंगे तमाम नेता ल दिन गंदेवी इस स्वच्चता चनित्र से होता है कि एक फिदवान का मानना है कि हम फोटता नहीं करते हैं अगर स Darren यहां कर रहे हैं तो जये सामने गन्द Garden कर ने तो यहां फेक अपने दर्वाजे का कचणा पड़ोसी के सामने ठेक करके लडाई कर रहे स्वचता कहा कर रहे हुए हो कह का हम्रे दुवारी के सामने मुथ दिया तो लड़ीकन सबढ़ा के पानी शीर दिया तो लड़ाई चालू होगे घर जोब प्रवक कर लिए अब चल रहा है लाठी ठाना में जाई हजार केस अई सहीं मिलेगा कोई भी बात नहीं जब लोग तो तमाम यह फैसले देते रहते हैं बिना बात का बात का लड़ाई है उसी का फैसला है और जो मुखे-मुखे है वो तो सेटिंग बेल हो जाता है नहीं समझ गए महिसा सुरसरवा फसाया था आज तुम फसा लिए बोले नहीं देना है तो दीजिए ने दोसर नहीं चाहिए बोले मात के जावे हो मस्तु उसका एक गोड़ तुटा परोसी के दुन्हों गोड़ तुट देया है उसके बाद कहा घोले नाथ एक आंख में मतिया बिंद हो गया है हमर फोड़ दीजिए बोले ससुरा अब छोड़ दो कहा के हम तो यह को आख से आपन काम चला ले लेकिन अप पडोसी आनर हो के दून्हों हमर तू तल्ला किधर है बोले नाथ कहा रे माफ कर दो अब छोड़ दो बोले ने देना है तो दीजिए नहीं तो जुठ क आईये बर्दान से फेलो यह बोले जाओ यो मस्तू अब जाओं बोले नहीं नहीं रुकी अभी हो पाक्त नहीं बोले ऐसा करिए हमारे घर के अमिना में दूछों कुमा एक ठोखन दीजिए बन उसी में पानी पीने का बड़ा दिक्कत होता है बोले नाथ के घर में तो यह पुमा हमरे घर में दूइक कुमा और घर में सब आनर सब दुन्यों कुमा में गीर गीर के भच बेद बर गए हमारी यह भावना जब तक चाड़के ने कहा जो अपने परोशी से प्रेम नहीं कर सकता वह इस वर से खाक करेगा इसी प्रेम को तो कनवर्ट करके इस वर से अपने परोशी से प्रेम करो तब इस वर से प्रेम होगा अपने बेटा से प्रेम करो तब इस वर से प्रेम होगा बेटवा के गरी आओगे और भगवान से प्रेम होगा उत जाके वहां सो भाव पिछा करेगा वहां भी गाली देने लगोगे इसलिए बोलो जै सियाराम जै जै सियाराम बोलो जै गुरु देवं जै गुरु देवं तारा है सारा जमाना प्रभु हमको भी तारो हमने सुना है प्रभु सबरी को तारा हम हमने सुना है प्रभु सबरी को तारा हम बेरी का करके बहाना प्रभु हमको भी तारो तारा है सारा जमाना प्रभु हमको भी तारो तारो आमे सारा जमाना प्रभु हमको भी तारा प्रभु सबर्भु देवं शांती ही, शांती ही, लीजिय अपन माई। हम लोग पड़ा लिखर नहीं है, नहीं समझें, एकको तक में, महराजी के कृपास से, स्वामी जी के बहुत कर्पियों बोले हों बोले हैं कि नहीं?